को मनाही है, लोकतंत्र में है, जिसको जो मर्जी वो करे ना। हो गया शुभकामना। अरे छोड़िए ना भाई।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव अपने पिता और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के साथ आज पटना से कोलकाता के लिए रवाना हो गए। हालांकि उससे ठीक पहले पटना एयरपोर्ट पर पत्रकारों ने उनसे सवाल किया है कि बीजेपी ने यादवों को लेकर एक बयान दिया है। खबर को विस्तार से जानेंगे, उससे पहले आप इस रिपोर्ट में सुनिए कि जब पत्रकारों ने उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से ये सवाल किया कि बीजेपी ने बीते दिन एक बयान दिया था जिसमें बीजेपी ने यह कहा था कि यादव समाज राजद से अलग हो गई है, इस पर तेजस्वी यादव ने क्या कुछ कहा, इस रिपोर्ट में सुनिए।
तेजस्वी जी, अरे भाई छोड़ दीजिए, करने दीजिए, क्या दिक्कत है? किसी को मनाही है, लोकतंत्र में है, जिसको जो मर्जी वो करे ना। खूब प्रयास करें, हमारी शुभकामनाएं। अरे हो गया शुभकामना। अरे छोड़िए ना भाई। अरे हो गया भाई, कि कोई चैलेंज है?
छोड़ दीजिए, रहने दीजिए, यादवों को अलग कर रहे हैं तो करने दीजिए, इसमें किसी को कोई मनाही थोड़ी न है। ये बात है बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव का। उन्होंने उस समय कही जब पूरे राज्य में यादव की राजनीति को लेकर सरगर्मी बढ़ी हुई है, जहां भाजपा के नेता का ये दावा है कि यादव समाज अब राजद से दूर हो गया है, तो वहीं राजद का ये कहना है कि यादव की असली पहचान ही लालू यादव हैं। दरअसल बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव अपने पिता लालू प्रसाद यादव के साथ कोलकाता जा रहे थे। इस दौरान पटना एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बातचीत के दौरान तेजस्वी यादव ने कहा कि भाजपा वाले यादव को अलग कर रहे हैं तो करने दीजिए, रहने दीजिए, इसमें किसी को कोई मनाही नहीं है। देश में लोकतंत्र है और लोकतंत्र से काम करना चाहिए। हम तो उनको इस बात के लिए शुभकामनाएं देते हैं कि वो यादव को अलग कर रहे हैं, उनको जो करना है करने दीजिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। मालूम हो कि बीते मंगलवार को बीजेपी ने यादव मिलान समारोह का आयोजन किया, जिसमें यादव समाज के लोगों के द्वारा बीजेपी की सदस्यता ग्रहण कराई गई। इस दौरान नवल किशोर यादव, नित्यानंद राय समेत कई बड़े यादव नेता नजर आए, जहां नवल किशोर ने यादवों को लेकर बड़ा बयान देते हुए कहा कि जो कंस के साथ थे वो लोग लालू यादव का समर्थन कर रहे हैं, हालांकि जो कृष्ण के साथ थे वो नरेंद्र मोदी के साथ हैं। उधर भाजपा पर पलटवार करते हुए राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कहा था कि कृष्ण भगवान जिस तरह से अपनी उंगली पर गोवर्धन पर्वत उठाकर समस्त प्राणियों की रक्षा की, इतिहास में सब कुछ लिखा हुआ है।
आप सब लोग जानते हैं आज इस देश में जो हालात हैं आपसे छिपा हुआ नहीं है, किस तरह से धर्म के नाम पर अधर्म किया जा रहा है। तो आपने सुना उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को, जो आज अपने पिता और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के साथ पटना से कोलकाता के लिए रवाना हुए। हालांकि रवाना होने से ठीक पहले पटना एयरपोर्ट पर पत्रकारों ने उनसे सवाल किया कि बीजेपी ने बीते दिन एक बयान दिया था जिसमें बीजेपी नेता का यह कहना था कि राजद से यादव समाज अलग हो चुका है। इस पर तेजस्वी यादव ने कहा कि उनको जो बोलना है बोलने दीजिए, जो करना है करने दीजिए, कोई मनाही नहीं है। देश में लोकतंत्र है और लोकतंत्र से काम होता है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि यदि वो यादवों को अलग कर रहे हैं तो मैं उसके लिए उन्हें शुभकामनाएं देता हूं। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल ek news24 को सब्सक्राइब कर लें। यदि आप हमें Facebook पर देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को भी फॉलो करें और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।